नमस्कार दोस्तों, आप सभी का study for UPSC PCS channel में स्वागत है। आज का जो Video होगा वो काफ़ी स्पेशल होगा और बहुत सारे चीज़ों पर हम लोग बात करेंगे। थोड़ा सा डिटेल भी होगा क्योंकि मैं क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस भी थोड़ा सा करूँगा। pt के क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस नहीं करूँगा मैं। दरअसल में जिस मुद्दे को लेकर ये Video है उसको लेकर मुझे मेंस के क्वेश्चन पेपर आपके साथ एनालिसिस करना है, डिस्कस करना है, पिछले साल का G S one G S two का। साथ ही में करंट अफेयर कौन सा आप फॉलो करें इस चीज़ को लेकर हम लोग डिटेल में बात करेंगे। pt और मेंस दोनों के रिगार्डिंग बात करेंगे। कितने मार्क्स तक आप सेफ हैं, कितने मार्क्स तक के बच्चों को मेंस की तैयारी में लग जाना चाहिए और किनको मेंस की तैयारी करनी चाहिए, यहीं पर इन पर भी बात करेंगे हम लोग। 70 Bpsc कब तक हो सकता है इस पर भी थोड़ा सा बात कर लेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा क्योंकि अ, 69 Bpsc के बाद कम से कम ये तो प्रूव कर दिया है मैंने कि जो मैं पढ़ा रहा था वो मैं सही पढ़ा रहा था, ख़ासतौर से न्यूज़पेपर एनालिसिस। और 70 Bpsc ki taiyari kaise kren इसको लेकर मैंने बहुत पहले डेढ़ महीने करीब में हो गए एक Video बनाया था, जिसको अगर आप आज जाकर देखेंगे ना तो आपको ये रियलाइज होगा कि डेढ़ महीने पहले मैंने बोला था वो 69 bpsc pt के बाद सच साबित हुआ। बहुत सारे बच्चों ने इस तरह के कमेंट भी किए हैं, मैंने उसको शेयर भी किया था कम्युनिटी पर कि, कि किस तरह से मैंने पहले ही बताया था कि, आ, देखिए, आ, पैटर्न चेंज हो रहा है तो नॉर्मल तो सब कुछ नहीं होगा। लेकिन आप लोगों को एक चीज़ के लिए मैं शाबाशी दूँगा। किस बात के लिए, थोड़ा सा मेरी बातों को सुनिएगा, उसके बाद हम लोग डिटेल में Video की तरफ में चल लेंगे। किस बात के लिए शाबाशी देंगे, देखिए 50 मार्क्स से ज़्यादा जिनके भी आ रहे हैं, 50 नंबर के आसपास भी अगर आपके आ रहे हैं तो यकीन मानिए आपने बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा पेपर करके आए हैं आप। सही सुन रहे हैं आप, आप बिल्कुल भी लूजर में से तो बिल्कुल भी नहीं हैं। अब जिनके 10 नंबर 15 नंबर आ रहे हैं मैं उनकी बात नहीं कर सकता हूँ, वो भी लूजर नहीं होते हैं, उनके साथ परिस्थिति अलग हो सकता है। लेकिन आपके साथ अगर आपके 50 नंबर आए हैं या उससे ज़्यादा आ रहे हैं, मैं ये तो नहीं कहूँगा कि आप मेंस देंगे, लेकिन मैं आपको ये ज़रूर कहूँगा कि आपने बहुत अच्छा पेपर किया है। पूछिए कैसे, कोई मैं मोटिवेट करने नहीं आया हूँ, मैं बस हमेशा फैक्ट पर और सच्चाई में रियलिस्टिक चीज़ों पर बात करता हूँ। मैं अगर, मैं अगर यूपीएससी की तैयारी करता हूँ, मुझे अगर आईईएस का पेपर दे दिया जाएगा, इंडियन इंजीनियरिंग सर्विस का पेपर दे दिया जाएगा, उसमें मैं अगर 40 नंबर भी ले आऊँगा ना तो अपनी ही पीठ को मैं ईंट से थपथपाऊँगा। क्यों? क्योंकि वो मेरा पेपर ही नहीं था। Bpsc के जिस लेवल की बच्चे तैयारी करते हैं उनको यूपीएससी का पेपर थमा दिया, उसमें भी उन्होंने 50 नंबर उठा लिए, तो ये वाकई शाबाशी की चीज़ होती है। उसमें कोई, आ, गलत नहीं है, कोई आपके कम मार्क्स नहीं आए हैं। पेपर अजीब आया था भाई और पैटर्न अलग था, इस तरह का पैटर्न आज तक कभी नहीं पूछा गया था। ये तो ऐसे ही हो गया कि यूपीएससी की तैयारी करने वाले बच्चों को ग्रुप डी का पेपर थमा दो, उसमें नहीं ला सकता 40 से ज़्यादा नंबर। ग्रुप डी की तैयारी करने वाले को आप Bpsc का पेपर थमा दोगे तो वो यही ढूंढेगा कि इसमें मैथ इंग्लिश कहाँ गया जिसकी मैं तैयारी करके आया था।
तो इसलिए निराश नहीं होना है, आपने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। 69 Bpsc एक था भाई, चलो आ, नेट प्रैक्टिस के जैसे था, पता चल गया कि क्या है। 70 Bpsc से अच्छे से देंगे क्योंकि पैटर्न अब पता चल गया है। और एक चीज़ मैं बता दूं, बहुत सारे बच्चे ये बोल रहे हैं कि यूपीएससी के पैटर्न पर चला गया तो अब मेरे से नहीं होगा। यूपीएससी वाले किसी एस्पिरेंट को पकड़कर देखना, क्या उसके पूछ लगी होती है क्या, क्या उसके दो सर होते हैं क्या? सही से हिंदी लिखना नहीं जानते, यूपीएससी की चार साल से तैयारी कर रहे हैं, सही से बोलना नहीं जानते, यूपीएससी की चार साल से तैयारी कर रहे हैं। तो भीड़ ज़्यादा होता है यूपीएससी के नाम पर, ब्लॉगिंग ज़्यादा होती है और दिखावटीपन ज़्यादा होता है, स्टेटस इंस्टाग्राम ज़्यादा होता है। बच्चों में क्वालिटी, लाख भर बच्चे ऐसे होते हैं, एक लाख बच्चे जो वाकई यूपीएससी की प्रिपरेशन करते हैं। तो अगर यूपीएससी का भी लेवल चला गया तो कोई तोप नहीं हो गया है यूपीएससी की आप नहीं कर सकते हैं। वो भी बच्चे आप ही के जैसे होते हैं, नॉर्मल बैकग्राउंड से, मिडिल क्लास के बच्चे होते हैं। कोई ऐसा थोड़ी ना है कि वो आसमान से उतरे बच्चे हैं, बहुत पढ़ा है, उन्होंने अच्छी महंगी कोचिंग की है, इसलिए उनको थोड़ा सा ज़्यादा पचा है। को, कोचिंग के बाद भी वो नहीं निकाल पाते हैं। तो इसमें कोई उनकी भी खराबी नहीं है। मैं ये कह रहा हूँ कि अगर यूपीएससी के पैटर्न पर भी जा रहा है तो कोई तोप थोड़ी ना है यूपीएससी। आपने Bpsc ki taiyari क्यों की? क्योंकि आपको लगा कि Bpsc आसान होगा। समय के साथ हर चीज़ कठिन होता है तो Bpsc भी कठिन हो गया, तो आपको सामना करना पड़ेगा। यूपीएससी और भी कठिन हो गया है। इस चीज़ से आप भाग कैसे सकते हैं अगर तैयारी करना है तो? और यकीन मानिए, माइंडसेट थोड़ा सा बदल लीजिए कि Bpsc ki taiyari कर रहे हैं तो यूपीएससी लेवल के सवाल नहीं कर सकते। कुछ नहीं होता है, ट्रिक होते हैं कुछ, दो चार वही होता है, बाकी वैसे ही होते हैं, हमारे जैसे ही दो हाथ दो है दो दो पैर होते, दो आँख होते, एक माथा होता है उनके पास। आपके जितना मेहनत भी करते हैं वो लोग भी, बस वो मेहनत किसी और चीज़ पर करते हो, बुक्स पढ़ते हैं, आप वन लाइनर पढ़ते थे, आप भी अब बुक्स पढ़ लेंगे, अब हम भी बुक्स पढ़ लेंगे भाई, अब तक वन लाइनर पढ़ते हैं, हम भी वो बुक्स पढ़ लेंगे, अब हम भी एडुटेरिया की जगह पे विजन पढ़ लेंगे। पढ़ना ही तो है ना, मुंह तो भगवान हमें भी दिया है, दिमाग तो हमें भी है ना, हम भी पढ़ लेंगे, इसमें कौन सी बड़ी चीज़ है बताइए मुझे। तो इसलिए निराश होने का ये समय नहीं है, ये परफॉर्म करने का समय होता है। पचास नंबर भी अगर आपके आ रहे हैं 69 bpsc pt में तो यकीन मानिए आप डिजर्विंग कैंडिडेट हैं, कोई भी आपसे आपका हक नहीं छीन सकता, आप डिजर्विंग हैं। क्योंकि इतने खराब पेपर में अगर आप इतने नंबर लेके आए हैं बिना पैटर्न पता हुए, ना पैटर्न का पता था ना क्वेश्चन का पता था, तो आप बहुत अच्छा करके आए हैं, ठीक ना। तो इसलिए निराश नहीं होने का समय है ये। ये देखिए कि किस प्रकार से पेपर आया है, आपकी कोई गलती नहीं है, पेपर किस प्रकार से आया, किस दिशा में तैयारी करना, ओके। इसी को लेकर आज अपना ये Video होगा। करंट अफेयर के लिए कौन सा, तो देखिए करंट अफेयर मैं पहले आपको समझाऊं, उससे पहले मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूं। क्या दिखाना चाहता हूं, क्योंकि ज़रूरी होता है, हम यूट्यूबर्स के लिए ये चीज़ ज़रूरी होता है कि हम साबित करें कि हम रिलेवेंट हैं, इरिलेवेंट नहीं है। इसलिए मैं थोड़ा सा दो मिनट लूँगा। कुछ टफ क्वेश्चन जो आपके 69 Bpsc में पूछे गए, कुछ टफ क्वेश्चन, ईजी पर तो मैं जा भी नहीं रहा हूँ, पॉलिटी और इन सब के सवालों को तो मैं छोड़ ही दिया, उन पर जा भी नहीं रहा हूँ।
जो मैंने पढ़ाए थे उनमें से पूछे गया, वो मैं एक बार में दिखा देता हूँ आपको। जैसे ये मैंने पढ़ाया था ईश्वरदास नागर का फुतुहात आलमगिरी, दो दिन पहले ही Video डाला तो वहाँ से सवाल पूछा गया है। हीट वेव मैंने सीधा सीधा करवाया था, पूरा का पूरा वही फैक्ट कॉपी पेस्ट था आपके एग्जाम में, हीट वेव के बारे में मैंने करवाया है। आ, गंगा डॉल्फिन के बारे में भी बताया था, लाइन बाय लाइन बताया था, हाईलाइट करके समझाया था मैंने। स्वामित्व योजना के बारे में भी बताया था मैंने, जो आपका टफेस्ट करंट अफेयर का सवाल था, यहाँ से सीधा पूछा गया है। इसके अलावा देखिए क्या है, उत्पादन पीएलआई स्कीम दो से तीन बार मैंने बताया था, दो से तीन बार बताया था, मेरी बातों को ध्यान से सुनिएगा, दो से तीन बार मैंने बताया था पीएलआई स्कीम क्या होता है, कैसे काम करता है, तो यहाँ से भी सवाल पूछे गए हैं। और करंट अफेयर का कठिन सवाल था, प्रयोगशाला में हीरे का निर्माण, मैंने तो थंबनेल भी बनाया था कि प्रयोगशाला में बनेगा हीरा, ऐसे करके थंबनेल भी बनाया था, तो यहाँ से भी सीधा सीधा सवाल पूछा गया है आपके करंट अफेयर में। सिक्किम को लेकर जो विलय हुआ था वो उसका भी सवाल पूछा गया है। जेंडर गैप इंडेक्स डिटेल में पढ़ाया था मैंने कि विश्व इकोनॉमिक फोरम द्वारा जारी किया जाता है, और मैंने बताया था कि इसको आप मेंस में और लेख में अपने यूज भी करेंगे आप, ओके, तो इसको भी मैंने बताया था आपको। अगला कौन सा है, ये देखिए, ये, ये जो था वैगनर ग्रुप का चीफ, मैंने जब ये Video यहाँ पर देखेंगे ना आप जाकर, तो यहाँ पर मैंने ये भी बोला था कि इसका नाम याद करना, क्या पता नाम ही पूछ ले Bpsc, मैंने इसी टोन में बोला था और नाम ही पूछ लिया उसने Bpsc ने। और समुद्र में जो पनडुब्बी गायब हो गई थी टाइटन, उसके बारे में तो सबने बताया होगा, मैंने भी बताया था, ओके। उसके बाद से जेंडर गैप रिपोर्ट, ये न्यूज़पेपर में मैंने डिटेल में बताया था, इसको देख सकते हैं आप, सारे स्क्रीनशॉट है। वुड डिस्पैच डिटेल में बताया था, बता ये भी बताया था कि शिक्षा में अगर आप भारत में शिक्षा का विकास पढ़ रहे हैं या बिहार के मेंस के लिए पढ़ रहे हैं तो भी आपको वुड डिस्पैच वगैरह पता होने चाहिए। और लाइन बाय लाइन पढ़ाया था, ये Video आप देख सकते हैं, Video का स्क्रीनशॉट है ये, ओके। उसके बाद से वुड डिस्पैच मैंने पढ़ाया था, देखिए यहाँ पर। और ये क्या है, ये एलेवेंथ के एनसीईआरटी से आपका सवाल पूछा गया था ह्यूमन कैपिटल का, जो मैंने एनसीईआरटी पढ़ने के लिए आपको बोला था कि एनसीईआरटी आप ज़रूर पढ़िए, कोई भी किताब पढ़े ना पढ़े, लेकिन बेसिक एनसीईआरटी से ही शुरू कीजिए, उसके बाद कुछ भी पढ़िए, वो रिलेवेंट ही होता है हमेशा। एनसीईआरटी, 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 जब भी कोई बोले क्यों पढ़ें, तो सबसे पहला, जब जैसे मैंने बोला आपको एनसीईआरटी पढ़े, तो पहला क्वेश्चन आपका क्या होना चाहिए था, क्यों पढ़ें। मैं आपको अगर बोलूँ कि विजन पढ़ना है तो आप क्या पूछोगे, पूछोगे क्यों पढ़ें हम विजन, क्या ज़रूरत है विजन पढ़ने की, क्यों लगाना शुरू कीजिए हर किसी के सामने। कोई भी कुछ भी बोलता है तो पहला शब्द होना है क्यों, ताकि स्पष्टता रहे, क्लियरिटी रहे। आंख मूंद कर किसी के पीछे चलना गुलामी होती है, आंख खोलकर जागरूकता के साथ थोड़ा सा पढ़ने की कोशिश कीजिए। अगर मैं आपको बोलता हूं कि एनसीईआरटी पढ़ो तो पहला शब्द ये आना चाहिए क्यों पढ़ें हम एनसीईआरटी, क्या रिलेवेंट है वो। अगर मैं आपको बोलता हूं दृष्टि का करंट पढ़ो तो क्यों पढ़ें हम दृष्टि का करंट, क्या है उसमें रिलेवेंट है, ऐसे इस तरह के आपको पूछ रहे हैं, बात कर रहा था। चलिए अब चलते हैं थोड़ा सा करंट अफेयर के लिए। सबसे पहले मैं आपको क्या दिखाऊंगा, थोड़ा सा सवालों को मैं दिखाऊंगा, जिससे आपको ये पता चले कि क्यों पढ़ना है। मैंने जो बोला है ना कि क्यों लगाना शुरू किए, तो उस क्यों का जवाब मैं पहले आपको दूंगा, उसके बाद मैं आपको बुक बताऊंगा, फिर आपको थोड़ा सा Cutoff का भी अंदाज़ा मैं दे दूंगा, जिससे आपको ये पता चल जाए कि भाई कितना तक मैं आपको तैयारी करना चाहिए। ओके, pt के सवाल तो मैं आपको नहीं दिखा रहा, क्योंकि pt के सवाल तो अभी आपको पता ही है कौन कौन से सवाल पूछे गए हैं करंट अफेयर के।
लेकिन मैं आपको मेंस के सवाल दिखा रहा हूँ जो पिछले साल मेंस में पूछा गया था। देखिए, पिछले साल मेंस में जी एस वन पेपर में जो कुछ करंट पूछे गए थे, मेंस और पीटी दोनों के रिगार्डिंग आपको मैं पढ़वाऊंगा। क्यों? क्योंकि जब आप मेंस की तैयारी करते हो, सुनना मेरी बातों को ध्यानपूर्वक, करंट अफेयर को डिटेल में पढ़ के, न्यूज़पेपर को डिटेल में पढ़ के जब आप मेंस की तैयारी करते हो भाइयों बहनों डिटेल में, तो आपका पीटी का 80% तैयारी हो जाता है। 20% फैक्ट्स वगैरह आपको रिवाइज करने होते हैं, वही लास्ट के एक से डेढ़ महीने में करना होता है। सुव्यवस्थित जो तरीका है तैयारी करने का वो यही है। बाकी अगर आप अभी से ही पीटी की तैयारी करेंगे तो ना तो आपका पीटी सही से निकलेगा, और अगर पीटी निकल भी जाता है तो मेंस नहीं निकाल पाएंगे आप, क्योंकि मेंस की तैयारी डेढ़ महीने में, जैसे अभी सितंबर चल, अक्टूबर शुरू हो गया है, दिसंबर में आपका मेंस का एग्जाम है, तो डेढ़ महीने में मेंस का एग्जाम का पूरा पूरी संपूर्ण तैयारी करना बहुत कठिन होता है, ठीक ना। इसलिए बच्चे शुरुआत से मेंस की तैयारी करते हैं और अंत में जाकर पीटी के लिए एक महीना पढ़ते हैं। तो अगर आप देखेंगे तो ये जी एस वन का पेपर है, इसमें मैं आपको दिखाता हूँ करंट अफेयर के किस प्रकार से सवाल पूछे गए हैं। उसके बाद से हम लोग मैगजीन की तरफ में चलेंगे। मैगजीन का मैं आपको पाठसूची दिखाऊंगा, जिसमें आपको करंट अफेयर के मैं दिखा दूंगा कि किस प्रकार से सवालों को पढ़ना चाहिए, करंट अफेयर को पढ़ना चाहिए। देखिए, राष्ट्रीय स्काउट गाइड्स जम्बूरी के बारे में पूछा गया था, राष्ट्रपति महोदया यहाँ पर गई थी, राजस्थान में हुआ था। अगला कौन सा है, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है एस डी जी सोलह के बारे में पूछा गया है। एस डी जी सोलह काफ़ी चर्चा में था पिछले साल। बिहार के आधिकारिक आधारित अधिकार आधारित ई सेवा प्रदायगी, ये बिहार के इकोनॉमिक सेवा, इकोनॉमिक सर्वे में एक चैप्टर होता है, बिहार का ई सेवा करके एक चैप्टर ही होता है, तो वहाँ पर अगर आप पढ़ेंगे इकोनॉमिक सर्वे को डिटेल में तो आपका वहाँ से ये सवाल हल होगा। ओके, बिहार में सौर ऊर्जा उत्पादन के क्षेत्र में किए गए प्रयास, जो बिहार सरकार ने सोलर को लेकर प्रयास किया है, ये करंट अफेयर की ही चीज़ है। योजना और इकोनॉमिक सर्वे अगर आप बिहार का पढ़ेंगे तो वहाँ से आपको बहुत सारे डिटेल इसे मिल जाते हैं, और डेली एक न्यूज़पेपर ज़रूर फॉलो करना है। ओके, अगला कौन सा है, आत्मनिर्भर बिहार सात निश्चय दो, सीधा सीधा बिहार सरकार की योजना से सवाल पूछा गया है, करंट अफेयर का सवाल है। ओके, अगला कौन सा है, अगला देखिए ये राष्ट्रीय करंट अफेयर था कि यूजीसी ने जो इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी को भारत में आने के लिए बोला था, ये करंट अफेयर का सवाल है। और ये द हिंदू में आर्टिकल आया था इस पर डिटेल में, हर सारे पेपर में चर्चा में था, दैनिक जागरण से लेकर जनसत्ता तक में सभी पेपर में इसमें डिटेल आर्टिकल आए थे, यहाँ से सवाल पूछे गए हैं। अगला कौन सा है, आपको लगेगा ये जी एस टू का पेपर है, लेकिन जी एस वन का ही पेपर है, करंट अफेयर पूछा गया है। सर्वोच्च न्यायालय में दिए गए बुनियादी ढांचे के सिद्धांत, यानी कि सर्वोच्च न्यायालय के बुनियादी ढांचे के सिद्धांत को लेकर पिछले साल बहुत ज़्यादा चर्चा में था, और इस बार पीटी में भी आपका बुनियादी ढांचा सवाल पूछा गया, केशवानंद भारती वाला। तो पिछले साल ये जो चर्चा में था तो करंट अफेयर में इसको लेकर सवाल पूछे गए हैं। ओके, अगला कौन सा करंट अफेयर का सवाल है, देखिए यहाँ पर दिल्ली में जी ट्वेंटी पर लेकर सवाल ही एडवांस में बीपीएससी पूछ चुकी है। जो आ, साउथ साउथ कॉपरेशन की बात हो रही है, दक्षिण दक्षिण सहयोग को, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है दक्षिण विश्व को आम लक्ष्यों के एकजुट करने में क्या भारत सफल होगा, वगैरह वगैरह। तो जी ट्वेंटी को लेकर सवाल पूछ चुकी है बीपीएससी, तो मैं, मुझे उम्मीद है कि इस बार जी ट्वेंटी को लेकर कम पूछेगी, लेकिन बाकी चीज़ों को लेकर डिटेल पूछ सकती है जी ट्वेंटी के अलावा। ओके, देखिए तुर्की में भूकंप आया था, उससे जुड़ा हुआ करंट अफेयर का सवाल। आपको क्या लग रहा है जी एस वन पेपर में अगर मैथमेटिक्स को छोड़ दें तो मैक्सिमम सवाल कहाँ से आ रहे हैं? करंट अफेयर के सवाल हैं सेक्शन दो में। सेक्शन वन में हिस्ट्री के सवाल रहते हैं, सेक्शन दो में आपको सौ परसेंट करंट अफेयर देश के मिलेंगे। दो सवाल मात्र I R के हैं, एक है दक्षिण दक्षिण सहयोग वाला जी ट्वेंटी वाला है, और एक आपका सीरिया तुर्की भूकंप वाला था। इसके अलावा कोई सवाल नहीं था I R का पेपर में, ठीक ना। और तीसरा खंड तो आपका स्टैटिक्स का रहता है। जी एस टू का मैं पेपर एक बार आपको दिखा देता हूँ। कुछ टर्मिनोलॉजी आधारित जी एस टू में भी सवाल पूछे गए थे, जैसे गत्यात्मक धर्मनिरपेक्षता जो होती है, ये चर्चा में था। द हिंदू में एक महोदय ने इस पर डिटेल में लेख लिखा था, तो उसको कॉपी पेस्ट करके उन्होंने पूछ लिया था। तो रेगुलर आप न्यूज़पेपर को ज़रूर फॉलो कीजिए, उससे आपको बहुत सुविधा मिलेगा, बहुत सारे सवाल वहाँ से पूछे जाते हैं। अगला देखिए क्या है, भारत के जो ग्लोबल ट्रेड इंगेजमेंट है 2022 का, उसके बारे में सीधा सीधा सवाल आपसे पूछ लिया गया था। क्या ये किसी बुक में पढ़ते हैं आप? नहीं, ये सीधा सीधा करंट अफेयर का सवाल है। ओके, अगला क्या है, टी आर आई जो ट्राई होती है उसने एक रेगुलेशन जारी किया, तो उसने एक रिपोर्ट जारी किया था जिसमें बताया गया था कि बिहार में टेली डेंसिटी जो है, फ़ोन का इस्तेमाल और इंटरनेट का जो घनत्व है वो बाकी राज्यों से कम है। तो ये रिपोर्ट तो आपसे नहीं पूछा गया था, आपसे पूछा गया था इसका क्या कारण हो सकता है, इसका क्या परिणाम हो सकता है। तो देखिए रिपोर्ट अगर आपने नहीं भी पढ़ा होगा तो कॉमन सेंस नाम की एक चिड़िया होती है जो सबके दिमाग में होती है, लेकिन बहुत कम लोग उस चिड़िया को उड़ने देते हैं आज़ादी से, बाकी समेट कर उसको रखे होते हैं पता नहीं किसके लिए। तो कॉमन सेंस लगाकर आपको इस सवालों को हल करना पड़ा। और मेंस में मैं आपको आज कह रहा हूँ, आज का डेट नोट करके रख लीजिएगा, गांधी जी के बर्थडे के अगले दिन मैं बोल रहा हूँ, मेंस में आपके 50% अगर आप पढ़ के जाएंगे, 50% सवाल आपको कॉमन सेंस से सॉल्व करना पड़ेगा। कोई ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जो आप पढ़ के गए हैं वही पूछेगा। अपने कॉमन सेंस को डेवलप कीजिए, अपने सोच समझ को डेवलप कीजिए, सब्जेक्टों को जोड़ना सीखिए, पॉलिटी को करंट से, करंट को इकोनॉमी से, इकोनॉमी को हिस्ट्री से, इससे आपको मदद मिलेगी समझ बनाकर वहाँ पर पॉइंट फ्रेम करने में, आंसर फ्रेम करने में। आप सभी चैप्टर सभी टॉपिक पढ़कर नहीं जा सकते जो सारे के सारे मेन से पूछे जाएं। कुछ ऐसे सवाल ज़रूर होंगे जिसको आपको सोच समझकर खुद से वहाँ पर सॉल्व करना पड़े। और यूपीएससी दें, यूपीपीएससी दें, Bpsc दें, किसी भी एग्जाम में आपको यही करना होता है। ओके, अगला कौन सा सवाल था? तो नीली अर्थव्यवस्था की पहचान के बारे में पूछा गया था कि राष्ट्रीय विकास में दस मुख्य आयामों में इसको शामिल किया गया। ब्लू इकोनॉमी, समुद्र आधारित इकोनॉमी, समुद्र से जो हमारे इकोनॉमी में योगदान मिलता है उसी को ब्लू इकोनॉमी कह दिया जाता है, ठीक ना।
अब उससे क्या योगदान मिल सकता है आप मुझे बताइएगा, सोच के ज़रा सोचिए, पॉइंट सोचिए ज़रा, बैठे बैठे अभी उंगली पर सोचिए। हमें खाना मिलता है वहाँ से, हमें और क्या मिलता है, हमें वहाँ से पर्यटन की सुविधाएँ मिलती हैं, हमें वहाँ से प्राकृतिक संसाधन मिल सकते हैं, हमें वहाँ से तेल मिल सकता है, और भी कितनी ही चीज़ें ऐसी हैं जो हमें वहाँ से मिल सकता है। कोरल रीफ वगैरह, पर्यावरण को संरक्षण मिलता है, वहाँ से अद्भुत तरीके के जीव जंतु पाए जाते हैं समुद्र में जो प्राकृतिक प्रकृति के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। और क्या करता है समुद्र, हमारे लिए कार्बन एमिशन का भी काम करता है, कार्बन उत्सर्जन को कम करने का भी काम करता है। तो ये सब कुछ क्या है, ये सब कुछ आपको समुद्र से मिलता है। अब इन सब का आपकी इकोनॉमी में क्या योगदान है, बातें बनाकर लिखिए थोड़ा सा फैक्ट और डेटा के साथ में। तो ये आपको सोचना ही पड़ेगा, ज़रूरी थोड़ी ना कि आप ब्लू इकोनॉमी पढ़ के ही गए होंगे वहाँ पर वही पूछेगा, आपको अंदाज़ा होना चाहिए था ब्लू इकोनॉमी का क्या तात्पर्य है। उसके बाद आप समुद्र से लगाकर चार पॉइंट, पाँच पॉइंट, छः पॉइंट लिख सकते हैं। हाँ, लेंदी सवाल होगा, थोड़ा सा अधिक नंबर में पूछा गया अड़तीस नंबर में, तो इसलिए कठिन हो जाता है। बोलना आसान होता है लेकिन अड़तीस नंबर में लिखना कठिन हो जाता है। ओके, ये तो मैं भी जानता हूँ। अगला क्या है, देखिए यहाँ पर कच्चे माल पर आधार पर बिहार में वन आधारित उद्योगों के बारे में आपसे सवाल पूछा गया है। उसके बाद क्या है, तकनीक के स्वदेशीकरण से आप क्या समझते हैं, ये शब्द बहुत ज़्यादा चर्चा में रहता है कि भाई तकनीक का स्वदेशीकरण जो है वो क्या होता है। बढ़ती ऊर्जा आवश्यकता को पूरा करने के लिए परमाणु कार्यक्रम की आवश्यकता पर आपसे सवाल पूछा गया था। चुनाव आयोग के बारे में सवाल था। और देखिए यहाँ पर अगला जो है शॉर्ट सवाल का, उसमें देखिए क्या क्या पूछा गया, सारे करंट अफेयर का आपको मिलेंगे। राष्ट्रीय लॉजिस्टिक नीति, सीधा सीधा अटल इनोवेशन मिशन, उसके अलावा क्या है, बिहार में नगरीकरण वगैरह था। हिंद महासागर डाइपोल, इंडियन ओशन डाइपोल के बारे में पूछा गया था, ये चर्चा में था, न्यूज़ में था, और यहाँ से आपको पूछ लिया गया। इतना तो आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि करंट अफेयर से बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं आपके एग्जामिनेशन में। पीटी की बात करें, मेंस की बात करें, ये आपके पीटी का पेपर है, और पीटी की बात करें, मेंस की बात करें, हर जगह ही करंट अफेयर से बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं। ये तो तय हो गया ना। अब हम लोग चलते हैं करंट अफेयर के किस मैगजीन को फॉलो करना चाहिए। फॉलो करना चाहिए से सबसे पहला सवाल क्या आना चाहिए था, क्यों फॉलो करना चाहिए किसी भी मैगजीन को? क्योंकि जो मैगजीन होते हैं मंथली, उस मैगजीन में जो पूरे महीने का इम्पोर्टेंट न्यूज़ होता है, न्यूज़पेपर का, आर्टिकल का, उसका सबका एक जगह में सार संग्रह आपको मिल जाता है। न्यूज़पेपर कोई घंटों बैठकर नहीं पढ़ना हमें, दो घंटा न्यूज़पेपर बैठ कर नहीं पढ़ना है। हमें न्यूज़पेपर रोज़ पढ़ने की एक आदत डालनी पड़ेगी कि हाँ भाई हम रोज़ पढ़ रहे हैं, हम अपडेट हैं, दुनिया में क्या चल रहा है, देश में क्या चल रहा है, समाज में क्या चल रहा है, इसको लेकर हम अपडेट हैं। कई सारे लोग हिंदी न्यूज़पेपर और इंग्लिश न्यूज़पेपर को लेकर भी समस्या होती है। अंग्रेजी न्यूज़पेपर अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आप ऑनलाइन सर्च कीजिए, मैं भी आपको इस चैनल पर न्यूज़ एनालिसिस में डिटेल में पढ़ाऊंगा न्यूज़पेपर। बाकी बात रही द हिंदू या इंडियन एक्सप्रेस की, दोनों न्यूज़पेपर बहुत अच्छे होते हैं। इंडियन एक्सप्रेस थोड़ा ज़्यादा डिटेल होता है, तो अगर आपके पास बहुत समय है तो उसको आप पढ़ सकते हैं, वरना द हिंदू इनफ होता है।
एक पेपर उठाइए और अगर आप हिंदी मीडियम के हैं तो आपको एक दिन दिक्कत होगा, दो दिन दिक्कत होगा, तीन दिन दिक्कत होगा, चार दिन होगा, हो सकता है दस दिन दिक्कत हो। उसके बाद आप धीरे धीरे पढ़ना सीख जाएंगे और आपके इससे आपका अंग्रेजी भी अच्छा हो जाएगा और आप न्यूज़पेपर भी पढ़ना सीख जाएंगे। आदत डालिए, कोई और ऑप्शन आपके पास है नहीं। हिंदी के न्यूज़पेपर रद्दी में फेंकने लायक होते हैं, मैं उसको पढ़ाऊंगा आपको, उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट निकाल कर, लेकिन सामान्य तौर पर वो बेकार होते हैं, उनका कोई स्तर नहीं होता है। सरकार के मुखपत्र होते हैं वो, सरकार जो चाहती है उसमें छपवाती है, सरकार जो चाहती है न्यूज़ हटा देती है, सामान्य तौर पर मैं कह रहा हूँ। इसलिए हिंदी न्यूज़पेपर भी पढ़िए, मैं रोक नहीं रहा हूँ, लेकिन जनसत्ता के आर्टिकल बहुत अच्छे होते हैं, उसको जो रोज़ पढ़ा कीजिए। ख़ासतौर से उसका दूसरा जो आर्टिकल होता है, जनसत्ता में दो आर्टिकल होते हैं, एक होता है ऊपर, एक होता है नीचे। तो नीचे वाला जो आर्टिकल होता है ये आपका अमूर्त विषयों या सामाजिक मुद्दे पर होते हैं रोज़। ऊपर वाले होते हैं करंट अफेयर के मुद्दों पर और नीचे वाला सामाजिक मुद्दों पर आधारित होते हैं और बेहतरीन आर्टिकल होते हैं। उसको पढ़ने की आदत डाली, उसकी लेखन शैली भी बहुत अच्छी होती है जनसत्ता की, तो वो भी आप पढ़ सकते हैं। दैनिक जागरण का भी अच्छा होता है, आ, हिंदी में बात करूँ तो एडिटोरियल कई कई बार अच्छा होता है, लेकिन सामान्य तौर पर उसके एडिटोरियल जो नेता लोग लिखते हैं या बीजेपी के चटुकार लोग लिखते हैं, सीधे से शब्दों में कह रहा हूँ। इसलिए हमें हमें तो दोनों पक्ष चाहिए, क्योंकि एग्जाम में आपको ये नहीं पूछेगा कि इसके फ़ायदे बताइए, फ़ायदे तो आपको दैनिक जागरण बता देगा, उसमें आपसे पूछेगा क्रिटिकल एनालिसिस कीजिए, आलोचनात्मक वर्णन कीजिए। जितने सवाल मैंने आपको दिखाए उसमें से मैक्सिमम में यही लिखा होता है आलोचनात्मक वर्णन। आलोचना का मतलब होता है किसी भी योजना में क्या खामी हो सकती है वो बताना है आपको, तो वो आपको मिलेगा अंग्रेजी न्यूज़पेपर में भी, क्योंकि वहाँ पर क्रिटिकल एनालिसिस काफ़ी अच्छे तरीके से किए जाते हैं। इसलिए हिंदी का न्यूज़पेपर भी पढ़ सकते हैं आप, जो मैंने बताए हैं, अंग्रेजी के भी पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं आपको बोलूँगा कि अंग्रेजी का न्यूज़पेपर थोड़ा सा अधिक जोर दीजिए। क्या हो गया, एक दिन दो दिन दिक्कत होगा, लेकिन आप पढ़ना सीख जाएंगे, आपकी इंग्लिश भी अच्छी हो जाएगी, इंग्लिश भी अच्छी हो जाएगी और पढ़ना सीख जाएंगे। ये दोनों एक काम से हो रहा है तो क्यों ना उसको कर लिया जाए। हिंदी के न्यूज़पेपर भी पढ़ते रहिएगा, क्योंकि बिहार स्पेशल के काफ़ी सारे करंट आपको दैनिक जागरण वगैरह या दैनिक भास्कर में, जनसत्ता में, इन सब में आपको मिल जाते हैं कई कई बार। ओके, तो ये इतना क्लियर हो गया न्यूज़पेपर को लेकर। अब हम लोग चलते हैं मैगजीन पर। मैगजीन आपको बता देता हूँ मैं। देखिए, विजन आईएएस का अगस्त महीने का मैगजीन है ये। किसका मैंने बोला? विजन आईएएस का अगस्त महीने का मैगजीन। विजन मैं क्यों बोल रहा हूँ पढ़ने के लिए? मैं इसलिए कह रहा हूँ विजन आईएएस आपको पढ़ने के लिए क्योंकि एक तो ये फ्री में ऑनलाइन PDF मिल जाता है। आप कहीं दूर दराज भी गांव में बैठे होंगे तो वहाँ पर आप प्रिंट आउट निकाल सकते हैं अगर आप सॉफ्ट कॉपी में नहीं पढ़ पाते हैं तो। और अगर आप सॉफ्ट कॉपी में पढ़ पाते हैं तो आपको मैगजीन खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। विजन की वेबसाइट पर ऑनलाइन हिंदी और अंग्रेजी दोनों मिल जाता है। और इसमें जो करंट अफेयर रहते हैं तो इस मैगजीन में एडवर्टाइजमेंट नहीं रहता है, सीधे सीधे सरल शब्दों में करंट अफेयर लिखा हुआ रहता है। जैसे आपको स्वामित्व योजना जो आपके पीटी में पूछा गया था वो अगस्त महीने के करंट अफेयर में लिखा हुआ है। और क्या ज़रूरी था अगस्त महीने में आ, आपको पढ़ना के पढ़ के जाना चाहिए था करंट अफेयर पीटी के लिए? क्या नहीं, कोई भी नहीं पढ़ता। Bpsc के लिए कौन विजन पढ़ के जाता था अब तक? इसलिए तो मैं कह रहा हूँ ना कि अगर आपका पेपर ख़राब गया तो आपकी कोई गलती नहीं है, पेपर का पैटर्न उन्होंने चेंज कर दिया है, बिना बताए यूपीएससी के पैटर्न पर लेके आ गए हैं वो, तो इसमें आपकी कोई गलती नहीं है। अगर आप Bpsc के पैटर्न का पेपर आता उसमें आपके परफॉर्मेंस अच्छे नहीं होते तब आपकी गलती होती।
ठीक ना। लेकिन जब उसने पैटर्न ही अलग पूछा और आपने उस पैटर्न का पढ़ा ही नहीं, अब मैंने पढ़ा ही नहीं कि भाई आईएएस क्या होता है और आईईएस का इंडियन इंजीनियरिंग सर्विस का पेपर मेरे सामने लाकर रख दिया जाए तो मैं नहीं कर सकता हूँ, सिंपल सी बात है। समझिएगा इस चीज़ को। देखिए अगस्त महीने में यहाँ पर लिखा हुआ है और इसको मैं इसलिए बोलने बोलता हूँ पढ़ने के लिए क्योंकि इसमें बटी हुई रहती है। जैसे योजनाएं आपको इंपॉर्टेंट वाले लास्ट में मिल जाते हैं, उसके बाद से आपको कौन सी चीज़ें मिल जाती हैं, तो देखिए कल्चर में कुछ हिस्ट्री के फैक्ट ऐसे मिल जाते हैं जहाँ से सवाल पूछ लिए जाते हैं पीटी में। जैसे श्री अरविंद घोष, शतरंज विश्व कप, ये सब चर्चा में रहता है तो यहाँ से सवाल पूछ लिए जाते हैं। ओके, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार, देखिए यहाँ से पीटी में भी सवाल पूछे जाते हैं। नेशनल फिल्म अवार्ड जो दिया जाता है, जैसे पुष्पा वगैरह को जो अवार्ड दिया गया, ये पीटी में भी पूछा जा सकता है और यूपीएससी में भी पूछा जाता है। ये कोई ऐसा नहीं है कि बीपीएससी में, यूपीएससी में भी फिल्म से सवाल पूछे गए हैं भाई, क्रिकेट से भी पूछा उन्होंने तो 2021 में, तो इसलिए सवाल पूछे जाते हैं। इसलिए मैं आपको बोलता हूँ संस्कृति का चैप्टर अलग रहता है और इसमें देखिए साइंस एंड टेक का जो चैप्टर है वो काफ़ी ज़्यादा डिटेल रहता है, विज्ञान और प्रौद्योगिकी का। तो अगर आप लास्ट सिक्स मंथ का अगर आप इसका साइंस एंड टेक का तैयार कर लेते हैं तो बीपीएससी मेंस में भी, पीटी में भी आपको बहुत ज़्यादा मदद मिलता है। अगले पीपीटी की मैं बात कर रहा हूँ, जैसे विजन का 365 आता है तो विजन 365 में बहुत अच्छा रहता है, कंपाइल करके इंपॉर्टेंट टॉपिक को एक जगह करके दे देते हैं। लेकिन विजन 365 जब आता है तब आप पढ़ते हैं, जैसे फरवरी महीने में आता है तो उसमें सारा जो आपका पिछले साल का रहता है, अगर आपने मंथली पढ़ा है तो विजन 365 आपका एक बार उठाएंगे तो रिवाइज हो जाएगा। इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि मंथली पढ़िए। और मंथली इसके लेट आते हैं, हिंदी मीडियम के लिए मैगजीन लेट में आता है, जैसे अगस्त का भी आया हुआ है सितंबर लास्ट में, है ना। और जब आपका मेंस एग्जामिनेशन हो, जैसे दिसंबर में आपका मेंस एग्जामिनेशन हो, तो आप ऐसा कर सकते हैं कि दिसंबर महीने में आप दृष्टि का या दृष्टि का आप करंट अफेयर का मैगजीन ले लें और उससे तैयार कर लें लास्ट नवंबर दिसंबर का, क्योंकि दिसंबर में अक्टूबर का करंट अफेयर आएगा इनका विजन का, लेकिन ये इंपॉर्टेंट होता है आपके लिए, तो आप इसको ज़रूर फॉलो कीजिएगा। इसमें जैसे सामाजिक मुद्दे हैं बांट के दिया हुआ रहता है, और पर्यावरण के मुद्दे हैं, उसके अलावा सुरक्षा है, और कौन सा चीज़ है, और इसमें रहता है आपका अर्थव्यवस्था, इकोनॉमी। इतना डिटेल में आपको नहीं पढ़ना है, इंपॉर्टेंट योजनाएं बस पढ़ के आगे बढ़ जाइएगा इसमें से। और कोई अगर इंडेक्स और रिपोर्ट आता है, इंडेक्स, रिपोर्ट और योजना, बस हमें तीन ही चीज़ पर इसमें से पढ़ना है, बाकी चीज़ों पर ध्यान नहीं देना है, बहुत ज़्यादा डिटेल रहता है इनका इकोनॉमी का। उसके बाद से पॉलिटी वाला आईआर का सेक्शन आ जाता है, आईआर के सेक्शन को ज़रूर पढ़िएगा क्योंकि मैप से समझाया हुआ होता है इन्होंने आईआर, और काफ़ी अच्छा होता है। सबसे पहला होता है इनका राज व्यवस्था का, जहाँ से आपका जीएस टू और जीएस वन दोनों में सवाल बनाए जाते हैं, तो इसलिए आपको पढ़ना है करंट अफेयर के लिए विजन मैगजीन। आपके क्यों का जवाब दे दिया मैंने, क्यों का जवाब दे दिया। अब चलते हैं इसको कंक्लूड कर लेते हैं कि कैसे क्या पढ़ना है। देखिए अगर मैं आपको सही सही बताऊं अब सब कुछ कंक्लूड करके, तो यूपीएससी के लिए मैगजीन जो आती है विजन आईएएस और दृष्टि आईएएस की, इन दोनों से कोई एक आप पढ़िए अच्छे से।
मैं आपको रिकमेंड करूँगा विजन पढ़ने के लिए, क्योंकि बहुत अच्छा रहता है उसमें कंपाइल्ड फॉर्मेट में। लेकिन अगर आपका मेंस है, जैसे मान लीजिए दिसंबर मेंस है, तुरंत आपको मेंस देना है, दिसंबर महीने नवंबर महीने का करंट अफेयर कहाँ से लाएँ, तब आप दृष्टि का मैगजीन उठा लीजिए, क्योंकि या तो फिर आपको विजन इंग्लिश पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो जैसे आप तुरंत मेंस देने जाना है पंद्रह दिन बाद और अभी तक नवंबर दिसंबर का करंट अफेयर नहीं तैयार किया, तब आप क्या करें, तब आप दृष्टि का मैगजीन ले सकते हैं। वरना आप इत्मीनान से तैयारी जब कर रहे हैं तो विजन का मैगजीन फॉलो कीजिए, बेस्ट होता है मेरे हिसाब से। ओके, ऑनलाइन ऑफलाइन सब जगह मिल जाता है आपको। Daily News paper Discussion मैं Video प्रोवाइड करवाऊंगा, उसको ज़रूर देखिएगा। मैं आपकी लेखन शैली भी उसमें डेवलप करवा दूंगा, सोचने समझने की शक्ति भी डेवलप करवाऊंगा, थोड़ा सा सोच भी आपका ब्रॉड करने की मैं पूरी कोशिश करता हूँ। जो भी Video आएगा Daily News paper Discussion का, उसको ज़रूर देखिएगा, ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आ, आज से ही मैं शुरू कर दूंगा उसको। और डेली एडिटोरियल जैसे जनसत्ता, दैनिक जागरण, दैनिक भास्कर, इनके पढ़ के और अपने शब्दों में लिखने की कोशिश कीजिएगा। अगर आप हिंदी के स्टूडेंट हैं, हिंदी माध्यम के, तो मैं आपके लिए कह रहा हूँ, दैनिक जागरण, जनसत्ता या दैनिक भास्कर का एडिटोरियल एक कोई पढ़िए डेली और उसको अपने शब्दों में लिखिए। इसका ये बेनिफिट होगा, मुझे पता है जो मैं कह रहा हूँ उसको एक परसेंट लोग भी फॉलो नहीं करेंगे, लेकिन जो फॉलो करेंगे उनका उद्धार वाकई हो जाता है। उनको जो आप अपने शब्दों में लिखने की कोशिश करते हैं तो एक तो आपको उसका एडिटोरियल का फैक्ट याद हो जाता है, दूसरा आपका निबंध का पेपर मैं तैयार करवा दूंगा तीन सौ नंबर का खेल खेल में ही। निबंध की तैयारी ऐसे ही की जाती है, निबंध की तैयारी आप कोई बुक पढ़ के नहीं कर सकते हैं, इसी प्रकार से की जाती है निबंध की तैयारी। तो ये चीज़ क्लियर होगा करंट अफेयर का। करंट अफेयर का सब कुछ क्लियर कर दिया मैंने। अब हम लोग चलते हैं Cutoff की तरफ में। देखिए Cutoff की अगर मैं बात करूं तो Bpsc का Cutoff पिछली बार जितना भी गया था, जिस भी कैटेगरी सा, आ, उसके दस-दस नंबर कम कर दीजिए। सीधी सी मैं बात कह रहा हूँ, दस से ग्यारह नंबर कम कर दिए। जहाँ तक मेरी सोच समझ जा रही है, एक छोटा सा आदमी हूँ मैं, बहुत छोटी अपना चैनल है छोटा सा, मेरे हिसाब से जो मैंने एनालिसिस किया है, जो बच्चों के मुझे मार्क्स मिलते हैं, जो बच्चे मुझे बताते हैं, मेरे हिसाब से पिछले साल से दस नंबर कम जाना चाहिए Cutoff हर कैटेगरी का, ठीक ना, हर कैटेगरी का मिनिमम दस नंबर कम Cutoff जाना चाहिए। अब कोई ऐसा चमत्कार हो जाता है कि कुछ बड़े विद्वान लोग आ जाते हैं और Cutoff इसका हंड्रेड पार चला जाता है, तब तो भगवान ही मालिक हैं। लेकिन मैं आपको सही सही कह रहा हूँ कि मुझे नहीं लग रहा है Cutoff पिछले साल जितना गया था उसके दस नंबर कम ही रहेगा, उससे ज़्यादा जाएगा। यानी कि पिछले बार अगर जनरल का इक्यानवे गया था, इस बार इक्यासी जाना चाहिए मेरे हिसाब से, और उससे ज़्यादा नहीं जाना चाहिए। अगर जाता है तो कोई बात नहीं, उसको भी देखा जाएगा, और अगर नहीं जाता है तब तो कोई बात ही नहीं है। तो अगर आपके नंबर देखिए इसमें से अगर आप S C, S T, O B C में आते हैं तो अगर एस सी फीमेल में है तो आपको छप्पन नंबर के आसपास भी अगर आपका Cutoff नंबर आ रहा है तो आप इत्मीनान से मेंस की तैयारी कीजिए, समय नहीं होगा। और जिनके नंबर नहीं भी आ रहे हैं, सत्तर Bpsc देना है तो भी भाई लोग आपको मेंस की तैयारी करनी है, तो मेंस की तैयारी तो करनी ही है आपको किसी भी हालत में।
लेकिन जो लोग Cutoff की बात कर रहे हैं तो उनके लिए मैं Cutoff का बना देता हूँ। मेरे हिसाब से पिछले साल का ये ऑफिशियल Cutoff है 68 का, इसमें से 10-10 नंबर कम कर दीजिए। अगर आपको उतने मार्क्स आ रहे हैं तो इत्मीनान से आप तैयारी कीजिए मेंस का, ठीक ना। और अगर जनरल फीमेल की मैं बात करूं तो मैं उसमें 12-13 नंबर कम करूंगा, 10 से ज़्यादा मैं कम करूंगा नंबर, क्योंकि वहां पर स्थिति और भी ज़्यादा ख़राब होनी चाहिए जनरल फीमेल्स में, क्योंकि एक तो कम बच्चों ने एग्ज़ाम दिया है, बहुत कम बच्चों ने एग्ज़ाम दिया है, और ऊपर से आपका पेपर ही बहुत कठिन था, वन बाई थर्ड नेगेटिव भी था, इसलिए मैं कहूँगा कि जनरल फीमेल में तो मुझे लग रहा है कि 70 नंबर के आसपास Cutoff जाना चाहिए। तो अगर आप उस कैटेगरी में हैं तो अपने हिसाब से मेंस की तैयारी में लग जाइए। किसी भी हालत में चौरासी नंबर तो कतई नहीं जाएगा Cutoff, चौहत्तर पचहत्तर ज़्यादा से ज़्यादा, उससे ज़्यादा नहीं जाना चाहिए मेरे हिसाब से, तो मुझे यही लग रहा है। ओके, अब चलते हैं सत्तर Bpsc कब होगा। देखिए आठ से नौ महीने का, मिनिमम सात महीने का तो कम से कम गैप होगा ही आपके पीटी एग्जामिनेशन में। तो 69 Bpsc अगर हुआ है आपका सितंबर महीने में, तो 70 Bpsc कम से कम मई जून से पहले, तो जून से पहले तो नहीं होना चाहिए था। आप बोलेंगे सर पिछले साल तो हुआ था, तो आपको ये पता होना चाहिए था कि इस इक्कीसवीं दो हज़ार इक्कीस ईस्वी में किसका आ गया था, सिक्सटी सेवेंथ Bpsc का नोटिफिकेशन आ गया था। 2022 के मई में पहला एग्ज़ाम हुआ, लीक हो गया। 2022 के सितंबर में जहां पर आपको कौन सा होना चाहिए था, अड़सठवीं Bpsc होना चाहिए, तो वहां पर सड़सठवीं Bpsc इसीलिए हुआ था क्योंकि पेपर लीक हो गया था उसका। नहीं तो 2022 के सितंबर में अड़सठवीं Bpsc का एग्ज़ाम होता जो फरवरी में हुआ है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ सत्तर Bpsc आपका अगले साल के मई जून तक होगा। और आपको तैयारी अगर उसकी करनी है तो अभी से आप तन मन धन लगाकर मार्च तक, कम से कम मार्च अप्रैल तक, अगर वो जून में एग्ज़ाम होता है तो मार्च अप्रैल तक खूब अच्छे से पूरे मन से रोज़ आठ घंटे नौ घंटे पढ़ के, सिविल सर्विसेज एक दिन का खेल नहीं है। अगर आपको ऑफिसर बनना है तो अभी से बैठने की आदत डालिए, खूब अच्छे पूरे मन से हर एक टॉपिक को लिख के, पढ़ के, समझ के, नोट्स बना के मेंस की तैयारी कीजिए, ठीक ना। जो आप मेंस तैयारी करेंगे तो आपका पीटी खुद ब खुद तैयार हो जाएगा। कुछ फैक्ट्स रहेंगे जो मैं आपको अंत में करवा दूंगा। तो चलिए आज का Video यहीं तक रखते हैं। सब कुछ मैंने डिटेल बताया है। कैसा लगा है Video ज़रूर बताइएगा। अपने हिसाब से मैं आपको बेस्ट देने की कोशिश कर रहा हूँ। आप भी खुद से अपने लिए बेस्ट कीजिए। अपने लिए कभी एक शब्द निगेटिव नहीं सोचना है। आप बेस्ट हैं, पचास से ज़्यादा नंबर आप लाए हैं तो आप वाकई बेस्ट हैं, ठीक ना। Thank you so.